तो दोस्तों आज जो हम रिव्यू करने वाले हैं Mamaearth का ओनियन हेयर ऑयल, जो कि मैंने Hair Fall के लिए परचेज़ किया था और इसका रिजल्ट क्या रहा मैं अपना ओपिनियन शेयर करने वाला हूं। तो इसे करीब मैं टू वीक इसे यूज़ किया हूं, तो इसका रिजल्ट पूरा बताने वाला हूं। तो कुछ इस तरह का ये पैकेजिंग में आता है। ये 150 फिफ्टी एम एल का है, जो इसकी प्राइस जो three hundred ninety nine rupees डाला गया है, जो कि मैंने इसे ऑफर में परचेज़ किया था थ्री हंड्रेड सेवेंटी फाइव रुपीज़ में। और आप इसे भी परचेज़ कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन लिंक प्रोवाइड कर दूँगा, आप वहाँ से परचेज़ कर लीजिएगा। और जो भी इसमें इंग्रेडिएंट्स पूरे लिखे हुए हैं, क्या क्या इसमें मिलाया गया है, जो कि आप पढ़ सकते हैं अच्छी तरह से, या तो मैं स्क्रीन शेयर कर दूंगा। तो मेन ये हेयर ऑयल है जो इसका इस तरह की ये बोतल में आता है 150 फिफ्टी एम एल के, और साथ में आपको कॉम भी मिल जाता है, जो कि आपको सीधा स्कैल्प में यूज़ करना रहता है। उसको कैप को यूज़ कर, इस कैप को रिमूव करने के बाद आप इसे लगाना रहता है, फिर आप जड़ों पे हेयर ऑयल को लगा सकते हैं। बट आपका ज़्यादा Hair Fall हो रहा है तो इस कॉम को यूज़ ना करें, जिससे और बाल टूट सकते हैं आपके। तो डायरेक्ट कॉटन के थ्रू ही इसे यूज़ करें और आपको रिजल्ट मिलता है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, अन्यथा ना यूज़ करें। क्योंकि मैंने इसे यूज़ किया टू वीक तो मुझे कुछ खास रिजल्ट नहीं मिला, तो मैंने इसे स्किप कर दिया, मतलब इसे बंद कर दिया मैंने यूज़ करना। और हालांकि इसे हाफ ही बोतल यूज़ कर पाया हूँ और बचा हुआ है जो कि मैंने अभी यूज़ नहीं किया, तो मैंने इसे बंद कर दिया, मेरी तरफ से ना है। और आपको हो सकता है कि इससे रिज़ल्ट अच्छा मिल जाए तो यूज़ करके ज़रूर देख लें, क्योंकि मेरे स्कैल्प को सूट नहीं किया ये हेयर ऑयल, तो मैं इसे यूज़ करना बंद कर चुका हूँ। और इसके में इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे डाले गए हैं जो कि हेयर के लिए बहुत अच्छे हैं, लेकिन मुझे सूट नहीं किया तो मैंने इसे यूज़ करना बंद कर दिया हूँ। पैराबीन सल्फेट फ्री है, जो कि कोई केमिकल इसमें ऐड नहीं किया गया है जो आपके बालों को नुकसान करे, बट मुझे सूट नहीं हुआ है। तो एक बार ट्राई करके जरूर देखें, हो सकता है आपको अच्छा रिजल्ट मिले। तो मैं डिस्क्रिप्शन लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से परचेज़ कर सकते हैं और इस ऑयल पर जा भी सकते हैं, नहीं भी जा सकते। मेरी तरफ से तो ना है बाकी, बट आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देख लें। उतना महंगा तो नहीं है, बट थोड़ा सा कॉस्टली तो महंगा है, बट लगता नहीं है कि हेयर जैसे आपका Hair Fall हो रहा है तो इतना महंगा होगा आपके लिए। तो आप एक बार यूज़ करके ज़रूर देखें, शायद हो सकता है कि आपको इससे अच्छा रिजल्ट मिले। लेकिन बट मैं आपको कहना चाहूँगा इससे हेयर री रीग्रोथ नहीं होगा। जैसे आपका जो Hair Fall जा चु Hair Fall हो गया है तो उसी तरह उसके नए बाल आए वो कम चांसेस रहते हैं, क्योंकि उसके साथ अच्छी डाइट फॉलो करना रहता है, हेयर ऑयल से नहीं हो पाता है। जैसे जब तक आप मल्टीविटामिन, बायोटीन, न्यूट्रिशन अच्छे प्रॉपर नहीं लेंगे, शीर्षासन, योगा नहीं करेंगे, जब तक आपका हेयर स्टॉप नहीं होगा और प्लस नए हेयर ग्रोथ नहीं हो पाएंगे। तो कई चीज़ें होती हैं जो कि हेयर रीग्रोथ करने के लिए बहुत सारे एक्सरसाइज, सप्लीमेंट लेना रहता है। तो और भी मैं ऐसी वीडियो बनाऊंगा जो आपके हेयर के लिए बहुत बेनिफिट होगा। तो I hope आप लोगों को ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन जरूर पसंद आया। पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care.